यूपी के बिजनौर जिले में रविवार को खलीफा कॉलोनी में ट्रिपल मर्डर से हड़कंप मच गया। यहां स्थित एक घर में पति, पत्नी और 18 साल के बेटे का लहू लुहान शव मिला। तीनों की बड़ी बेरहमी से किसी ने पेचकस गोद कर हत्या की थी। तिहरे हत्याकांड की खबर फैलते ही पूरे इलाके में भारी भीड़ इकट्ठा हो गई। पुलिस ने तीनों शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। हत्या किसने की, क्या वजह रही, इसका पता नहीं चल पाया है। 50 साल के भूरा घर में पत्नी के साथ, पत्नी जिसका नाम उबैदा और 18 साल के बेटे जिसका नाम याकूब है उसके साथ रहते थे। भूरा कबाड़ बीनने का काम करता था। उसकी मां हसीना खलीफा कॉलोनी में ही उसके भाई के साथ रहती थी। रविवार सुबह मां जब भूरा के घर आई तो दरवाजा अंदर से बंद था। उन्होंने खिड़की से झांका तो घर के बरामदे में बहू उबैदा का खून से नहाया हुआ शव पड़ा था। मां ने पूरा नजारा देखकर शोर मचाया तो कॉलोनी के लोग जुट गए। दरवाजा तोड़कर अंदर देखा तो दूसरे कमरे में याकूब और भूरा का शव भी पड़ा मिला। तिहरे हत्याकांड की खबर लगते ही पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया। एसपी अभिषेक झा भी फौरन मौके पर पहुंचे। घर से किसी तरह का हथियार नहीं बरामद हुआ है। पुलिस को अंदेशा है कि हत्यारों ने पेचकस से वार कर तीनों की हत्या की है।